दोस्तों, अंबाती रायडू के शानदार पारी के लिए इस वीडियो को लाइक जरूर करें। वीवो आईपीएल में आज सुपर संडे में इस सीजन की मजबूत टीमें आमने सामने थीं, जिसमें Chennai Super Kings ने हैदराबाद को आसानी से आठ विकेट से हराया। इसके अलावा इस सीजन के शुरुआत में भी चेन्नई ने हैदराबाद को हराया था। अब चेन्नई के इस आईपीएल में सोलह अंक हो गए हैं। आज चेन्नई ने टॉस जीतकर पहले फील्डिंग करने का फैसला किया, जिसके बाद हैदराबाद ने पहले बल्लेबाजी करते हुए निर्धारित बीस ओवर में एक सौ उन्नासी चार रन बनाए, जिसमें ओपनर Shikhar Dhawan ने शानदार उन्नासी रन बनाए। इसके अलावा कप्तान Kane Williamson ने इक्यावन रन बनाए। एक सौ अस्सी रनों के लक्ष्य का पीछा करते हुए चेन्नई के ओपनरों ने इसे बौना साबित कर दिया। Shane Watson ने सत्तावन रन बनाए, लेकिन मैच के असली हीरो रहे अंबाती रायडू, जिन्होंने नाबाद एक सौ रन बनाए। इनके अलावा कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने नाबाद बीस रन बनाए। अपने आईपीएल करियर का पहला शतक जमाने वाले अंबाती रायडू को मैन ऑफ द मैच चुना गया। हैदराबाद पर बड़ी जीत से खुश धोनी ने इंटरव्यू में अंबाती रायडू के बारे में इतनी बड़ी बात कह दी है जिसे जानकर आप भी खुश हो जाएंगे। धोनी ने कहा कि मुझे लगा कि गेंद स्विंग करेगी, लेकिन दूसरे हाफ में ऐसा नहीं हुआ, जिससे मैं काफी सरप्राइज हुआ। रायडू और वाटसन ने काफी अच्छी शुरुआत दी। मुझे लगा कि एक सौ अस्सी रन हैदराबाद के खिलाफ काफी कठिन रहेंगे, लेकिन रायडू और वाटसन ने ऐसा नहीं होने दिया। धोनी ने कहा कि आईपीएल के शुरुआत से ही मेरी रायडू पर नजर थी, क्योंकि मैं उसे काफी अच्छा बल्लेबाज मानता हूं। वह तेज गेंदबाज और स्पिनर दोनों को बेहतर तरीके से खेल सकता है। हर टीम आईपीएल में स्पिनरों पर अटैक करती है, लेकिन ये खिलाड़ी जब भी शॉट्स खेलता है वह बाउंड्री जरूर जाती है। धोनी ने कहा कि मेरा मानना था कि यदि केदार खेलता तो मैं रायुडू को ओपनिंग ही कराता, लेकिन वो नंबर चार या पाँच के लिए भी एक अच्छा बल्लेबाज है। वह मैच के हालात के अनुसार बल्लेबाजी करने में सक्षम है। इस बार हम चेन्नई में सिर्फ एक ही मैच खेल पाए, लेकिन पुणे के फैंस के सपोर्ट भी कमाल का है।